देखो कांच के आईताकार सिलेब के कारण पार्सविक विस्थापन हम लोग आज देखेंगे कांच का आईताकार सिलेब कैसा सिलेब है? आईताकार सिलेब रेक्टेंगुलर ग्लास सिलेब क्या है? रेक्टेंगुलर ग्लास सिलेब देखो यह ने एक आईताकार ग्लास सिलेब यह क्या है बोलो? आईताकार कांच का बना हुआ यह है यह जो है ना टुकरा यह किसका बना हुआ है? कांच का और इसका आकार कैसा है? आयताकार है, रेक्टेंगूलर है, कोई दिक्कत रही? हाँ, इससे अब देखो, कैसे रिफ्रेक्शन होता है? इससे प्रकास की एक कीरन को भेजें, परावर्तन के पसाथ, ये किधर जाएगी? परावर्तन होगा की नहीं इसमें? परावर्तन की अपवर्तन? कुछ हो बोलती है, अपवर्तन होगा। नॉर्मल के तरफ? फिर क्या होगा? देखो, यहाँ पर दो गो सता है, पहला सता है यहाँ पर, और दुसरा सता है यहाँ पर, है ना? तो दो जगह अपवर्तन होगा, यहाँ पर भी अपवर्तन होगा, दुसरा यहाँ पर फिर अपवर्तन होगा, समझ गा? दो बार अपव और जब दूसरी सता पर कहा जा रहा है, काच से वापस वायू में जा रहा है, हैना ग्लास से वापस एयर में जा रहा है, जा रहा है, तो दोबारा से अपवर्तन होगा, यहाँ पर फिर से अपवर्तन होगा, और इस पर किधर जाएगा? हाँ क्योंकि ये सगहन से विरल माध्यम में जा रहा है तो किधर जाएगा अभिलम से दूर जाएगा ऐसे चला गया कोई दिक्कत नहीं ना है अब देखो ये है इसको बोलते है क्या ची आपतित कीरन इंसिडेंट रे इसको क्या बोलते है ये अपवर्तित ठेक देखो ये वाली कीरन जो प्रारंभिक कीरन था A B ये B C और ये C D A B और C D parallel हो जाता है A B और C D क्या हो जाता है parallel हो जाता है समांतर हो जाता है समझ गए ग्लास स्लैम में जब भी अपवर्तन होता है तो देखो ये प्रारंभिक कीरन और ये जो अंतिम कीरन है निर्गत कीरन कहते हैं इसको है ना ये आप्तित कीरन और ये निर्गत कीरन ये दोनों क्या हो गया समांतर हो गया इंसिडेंट रे और इमर्जेंट रे ये दोनों क्या हो जाता है parallel हो जाता है समझ गया ना ये parallel हो जाता है हमेशा इसको हम लोग I से दिखाते हैं इसको E से दिखाते हैं समझ गया तो यहां AB क्या है आप्तित कीरन है AB को क्या कहते है आप्तित कीरन मतलब इंसिडेंट रे और CD को क्या कहते है जो बाहर निकला निर्गत कीरन कौन कीरन निर्गत कीरन मतलब इमर्जेंट रे आई जो है यह तो हो गया आपतन कुन और यह निर्गत कुन एंगल ओफ इमर्जेंस तो नियम क्या होता है आई और यह बराबर होता है कोन आई और कोन यह क्या होता है बराबर होता है ठीक है आपतन कौन और निर्गत कौन क्या होता है बराबर होता है ठीक है तो जब भी ग्लास स्लैप से अपवर्तन होगा आई और यह कामान बराबर होगा समझ गए लिखो ठीक है तो I बराबर क्या होता है आपतन कौन बराबर निर्गत कौन और यहाँ पर A, B और C, D क्या होगा समानतर होगा ठीक है यहाँ पर एक बात हम लोग ध्यान में रखेंगे यह जो दूरी है इस दूरी को हम लोग क्या कहते है इस दूरी को पार्सविक विस्थापन कहते है इस दूरी को क्या कहते है यह जो दूरी आया है पार्सविक विस्थापन कहते है लेक्टरल डिस्प्लेस्मेंट कहते हैं अंगरी जी में इसको D से दिखा देते है तो यह जो दूरी D है इसको हम लोग कहते है पार्सविक विस्थापन ठीक है ना? और पार्सविक विस्थापन क्या हो गया? यह जो आप्तित कीरन और निर्गत कीरन के बीच का जो यह दूरी है यह ना इसी को वो लोग पार्सविक विस्थापन कहते हैं पार्सविक विस्थापन या फिर लेटरल डिस्प्लेस्मेंट अंगरी जी में कहते हैं समझ गए तो पार्सविक विस्थापन का परिभास हम लोग लिख देंगे हाँ लिखेंगे आप्तित की रन और निर्गत की रन के बीच की दूरी को आप्तित की रन और निर्गत की रन के बीच की दूरी को के बीच की दूरी को पार्सविक विस्थापन कहते हैं ठीक है अंगरीजी में distance between incident ray and emergent ray is known as lateral displacement distance between incident ray and emergent ray is known as lateral displacement अगला topic आप हम लोग चर्चा करेंगे देखो आभासी गहराई और वास्तविक गहराई जैसे तुम लोग ध्यान देगा यदि पानी में यदि हम लोग कुछ डालते हैं पानी के अंदर पत्थर डाले तो उँठोड़ा उंचा दिखाई पड़ता है पानी के अंदर पैंसिल डालते हैं तो वो टेड़ा दिखाई पड़ता है पानी के अंदर अगर गिलास है उसमें पानी भरा होगा एक पैंसिल डाल देंगे तो पैंसिल हम लोग को थोड़ा टेड़ा दिखाई पड़ेगा ठीक है? उसके अंदर यदि एक सिक्का डाल देंगे, पांच का डॉलर डाल देंगे, तो वो थोड़ा उपर दिखाई पड़ेगा, क्या समझे, ऐसा क्यों होता है, ये भी अपवर्तन के कारण होता है, रिफ्रेक्शन के कारण होता है, तो लिखेंगे हम लोग अगला टॉपिक, वास्तविक गहराई एबं अभासी गहराई, अगला टॉपिक लिखेंगे, वास्तविक गहराई, एबं अभासी गहराई, अंग्रेजी में, रियल डेफ्ट एंड अपारेंट डेफ्ट, ठीक है रियल डेफ्ट और अपारेंट डेफ्ट, हम लोग देखेंगे, देखो, माल लेते हैं कि यहाँ एक गिलास है, पानी से भरा हुआ है, इसके अंदर एक सिक्का रखते हैं, इसके अंदर क्या रखते हैं, सिक्का, पांच का डॉलर रख दिया मालो, यहाँ, नीचे, जब उपर से देखेंगे, तो हम लोग को सिक्का यहाँ नहीं दिखाई देगा, थोड़ा सा उपर दिखाई परता है, थोड़ा उपर दिखाई परता है, क्या समझे, क्यों दिखाई परता है, प्रकास के अपवर्तन के कारण, ठीके न, अबजेक्टिव में यह सब पुछा जा सकता है, कि गिलास में रखासिक का उपर दिखाई पड़ता है किस घटना के कारण तो प्रकास के अपवर्तन के कारण ठीक है न ऐसा question सब पूछा जा सकता है क्यों दिखाई पड़ता है उपर सो देखो एक कीरन इधर बेज दीए, एक कीरन इधर बेज दीए अभी यहां पर होगा प्रकास का अपवर्तन ने होगा यह चला जाएगा कुछ इधर किधर जाएगा अभी लंब से दूर जाएगा तोनों किधर जाएगा अभी लंब से दूर नॉर्मल से दूर जाएगा क्यों क्यों क्योंकि सगन माध्यम से विरल माध्यम में जा रहा है है ना डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में लाइट किधर जा रहा है डेंसर मीडियम से तो नॉर्मल से दूर हो गया, ये भी नॉर्मल से दूर चला गया, ये भी अभी लम से दूर चला गया, दोलों को पीछे लओ, कहां पर कटा, इस बिंदू पर कटा, तो सिक्का हम लोग को यहां नहीं दिखाई देगा, सिक्का कहां दिखाई देगा, है यहां, इडेस पर दि कोई हो बात कि इस तो सिक्का का है वास्त गहराई एक क्या है सिक्का का अ Audio में तो सिक्का dato है तो यह सिक्का क्या है है नो जो बेच्छा थो ए Bakस्ता मी गहराई ऊंग्रीजी में ऐ remix तो यह वाला है और यह जो गहराई बना यह यह लबका गहराई जो है लबका यह है अभासी यह देखने में लगेगा ऐसा यह क्या है अभासी गहराई अंग्रेजी में अपारेंट डेफ अब दोनों के बीच एक फॉर्मूला होता जो हम लोग याद रखेंगे आभासी गहराई और वास्तवी गहराई के बीच का एक फॉर्मूला है याद रखेंगे देखो वास्तवी गहराई बटे में आभासी गहराई वास्तवी गहराई बटे आभासी गहराई बराबर होता है म्यू बराबर क्या होता है याद रहेगा रियल डेप्थ बट्टे में अपारेंट डेप्थ बराबर में ठीक है बस्तविक गहराई बट्टे अभासी गहराई बराबर में बस्तविक अभासी प्रड़ू सहराई बट्टे के लिड़ू और।े में चितर भी बना लेंगे बास्तविक गहर आई बट्या बास्ति गहर आई बराबर होता है म्यू चलो देखो बाबु एक बाद यहां पर हम लोग देखेंगे लिख लेंगे इसमें एक दो लाइन पानी में रखा सिक्का उपर दिखाई परता है पानी में रखा सिक्का उपर दिखाई परता है इसी तरह से पानी में रखी अन्य वस्तुवें भी उपर दिखाई परती है पानी में रखी अन्य वस्तुवें भी उपर दिखाई परती है अन्य वस्तुवें भी उपर दिखाई परती है कोनों वस्तुव पानी में रखेंगे वह थोड़ा उपर दिखाई परती है एक चीज और पानी में जब पैंसिल रखते हैं तो टेड़ा दिखाई परता है लिखेंगे पानी में रखा पैंसिल टेड़ा दिखाई परता है यह सब घटना प्रकास के अपवर्तन के कारण होता है यह सब घटना प्रकास के अपवर्तन के कारण यह सब घटना प्रकास के अपवर्तन के कारण होती है ठीक है सिक्का उपर दिखना सिक्का का कोई भी वस्तु पानी में रखने पर उपर दिखाई परता है पैंसिल टेड़ा दिखाई परता है यह सब प्रकास के अपवर्तन के कारण होता है अंगhertz में लिखेंगे क्वाइन प्लेस इन बॉटर एपिर्स एबव एक्वाइन प्लेस इन बॉटर एपिर्स एबव फिर लिखेंगे और किस्रा बिंदू लिख लेंगे A pencil placed in water bends A pencil placed in water bends at the surface Surface par mud jata hai Bends at the surface A pencil placed in water bends at the surface All these phenomena is due to reflection of light all these phenomena is due to reflection of light ठीक है यह सब घटना किसके कारण होती है प्रकास के अपवर्तन के कारण होती है ठीक है अगला topic लिखेंगे क्रांतिक कौन अगला topic क्रांतिक कौन ठीक है और उसके बाद एक और चीज़ बताई थे तुम लोको पिछले बार पार्सो विस्थापन लेटरल डिस्प्लेस्मेंट ठीक है ना तो जब भी प्रकास की कीरन कांच के स्लेब से जाती है किससे कांच के स्लेब से तो उसमें एक होता है क्या चीज़ आप्तित कीरन और एक होता है निर्गत कीरन एना इंसिडेंट रे और इमर्जेंट रे है ना तो आप्तित कीरन और निर्गत कीरन क्या होता है समानतर होता है ठीक है हम लोग देखे थे देखो ऐसा चितर बनाई थे जब भी प्रकास की कीरन किस से गुजरती है ये है आप्तित कीरन और ये क्या है निर्गत कीरन ये इंसिडेंट रहे ये इमर्जेंट रहे और ये वाला एंगल जो हुआ आई वा ये वाला कौन को क्या करते है ये तो आई बराबर ये होता है और ये आप्तित कीरन और निर्गत कीरन समांतर होता है परलल होता है इसके बा इसी दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, पार्स विस्थापन कहते हैं, लेक्टरल डिस्प्लेस्मेंट कहते हैं, ठीक है, इसके बाद का जो टॉपिक है वो आज पढ़ेंगे, हम लोग क्रांतिक कौन क्रिटिकल एंगल किसे कहते हैं, क्रांतिक कौन क्रिटिकल एंगल, यह होता क्या है क्रांतिक कौन क्या होता है क्रिचिकल एंगल क्या होता है देखो प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी किस में जाएगी सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी मतलब डेंसर मीडियम से रेरर मीडियम में जाएगी देखो क्रांतिक कोन तभी बनता है सबसे पहला सर्थ यही है क्रांतिक कोन बनने का कि प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी कहां से कहां जाएगी बोलो सगन माध्यम से विरल माध्यम में सबसे पहला सर्थ यही है विरल माध्यम से सघन माध्यम में क्रांतिक कोन नहीं बनेगा, क्रांतिक कोन कब बनेगा, सघन माध्यम से विरल माध्यम में, क्या समझे बाबु दुनिया बहुत समय देखने के लिए, है बाबु, दुनिया देखने का बहुत समय है, दुनिया देखते रहती है, सघन माध्य मतलब डेंसर मीडियम जीवन में कम समय मिलता है दुनिया देखने का यहां पर तो दो ये तीन घंटा के लिए आते हैं बाद बागी देखो अठारा घंटा दुनिये देखो रेरर मीडियम ठीके ना तो जब भी प्रकास की किरन सगन माधियम से विरल माधियम में जाती है तब क्या होता है बोलो तो क्रांतिक कोण बनता है कैसे बनता है सो देखो ये क्या है आपतित किरन है यहां पे जो कोण बनता है इसको क्या कहते है आप तन कोन कहते हैं एंगल ओफ इंसिडेंस कहते हैं अब इधर देखो सगहन माध्यम से यदि वीरल माध्यम में जाती है प्रकास के कीरन तो क्या होता है अभिलंब से दूर हो जाती है अभिलंब से दूर होती है न तो इस प्रकार से जा रहा है तो ये अभिलंब से दूर हो हो गया कि नहीं हो गया कोई दिक्कत ने ना यह आई है तो यह कौन क्या हो गया आर हो गया अब देखो यदि हम आप तन कोन को बढ़ा दें क्या कर दें आप तन कोन को बढ़ा दें मतलब ऐसे भेज़ देते हैं कि यह एंगल अपर इंसिडेंश को बढ़ा दिये ना को कोा को बढ़ा दिये तो क्या होगा कि यह और दुर चला जाएगा जैंगा के नहीं? इसको थोड़ा ऐसी भेज़ दिये, कीरण को थोड़ा इधर भेज़ए, कोन बढ़ा दिये, together गया है और दूर फेज़ दिये इसको क्या कर दिये आप तित्किरन को और दूर फेज़ दिये अब क्या होगा यह थोड़ा और इधर खिसकेगा एक समय आए गई खिसकते खिसकते इसी पर आ जाएगा, खिसकते खिसकते कहां आ गया, इस सतह पर आ गया, सतह पर आ गया, सरफेस पर आ गया, समझगा की नहीं, तो ये जो अपवर्तित की रन है, ये खिसकते खिसकते कहां पहुंच गया, सतह पर पहुंच गया, जैसे जैसे हम लोग तो अपवर्तित की रन क्या हो गया धीरे धीरे कहा पर आ गया सतह पर पहुंच गया जब अपवर्तित की रन सतह पर पहुंच गया तो यह वाला कौन कितना बन गया 90 डिगरी बन गया कि नहीं यह वाला कौन कितना बन गया 90 degree बन गया अई कौन की रन है अपवर्तित की रन अपवर्तित की रन कहां चला गया सतह पर चला गया सर्फेस पर अपवर्तित की रन मतलब रिफ्रेक्टेड रे रिफ्रेक्टेड रे कहां चला गया सर्फेस पर चला गया ठीक है न तो यही जो कौन बना यहाँ पर आपतन कौन जो बना यहाँ पर जिस पर अपवरतन कौन 90 डिगरी हो जाता है इसी को हम लोग क्रांतिक कौन कहते हैं जिसको IC से दिखाते हैं समझ गया क्रांतिक कौन को किसे दिखाएंगे IC से दिखाएंगे I नीचे में C, C मतलब क्रेटिकल, I मतलब कौन समझ गया तो वह आपतन कौन जिस पर अपवरतन कौन क्या हो जाता है 90 डिगरी हो जाता है उसको हम लोग क्रांतिक कौन कहते हैं समझ गया ना और यह कब होता है जब प्रकास की कीरण सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है समझ गया तो लिखेंगे इसकी परिभास लिखो जब प्रकास की कीरण सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है जब प्रकास की कीरण सगन माध्यम से वीरल माध्यम में जाती है तो आपतन कोन का वहमान जिस पर अपतन कोन का वहमान जिस पर अपवर्तन कोन कोस्ट में लिखेंगे अपवर्तन कोन के कोस्ट में आर बराबर 90 डिगरी अपवर्तन कोन कोस्ट में क्या लिखें आर बराबर 90 डिगरी अब वर्तन कोन कोस्ट में लिखें आर बराबर 90 degree हो जाता है उसे क्रांतिक कोन कोस्ट में लिखेंगे क्रांतिक कोन के कोस्ट में ic कहते है समझ गया अंग्रेजी में लिखेंगे when light ray travels from denser medium to rarer medium when light ray travels from denser medium to rarer medium करांतिक कौ grain तभी बनेगा जब Prakas की किरन किधर? सगनमाध्यम से विरल में जाती है तभी बनेगा denser medium से rarer medium में जाता है तभी जब Prakas की किरन अंगरेजी में लिखे when light rays travel from denser medium to rarer medium when light ray travel from denser medium to rarer medium the angle of incidence the angle of incidence at which the angle of incidence at which angle of refraction becomes 90 degree the angle of incidence at which angle of refraction becomes 90 degree cost me ligh dhiyan rarer 90 degree is called critical angle is called critical angle cost me ligh dhiyan ic to krantik kone ke liye kya shart hai krantik kone ke liye kya shart hai bolo prakas ki kiraan saghan madhyam se viral madhyam me jani chahiye likh lenghe shart shart kya hai iska condition prakas ki kiraan saghan madhyam se viral madhyam me jani chahiye krantik kone ka zart ho gya prakas ki kiraan saghan madhyam se viral madhyam me jani chahiye condition light ray light ray light ray passes from denser medium to rarer medium light ray passes from denser medium to rarer medium अब अब देखो इसका formula निकाल लेते हैं mu2 बटे mu बटे e वाला formula याद रखना है sin i बटे sin r बड़ाबर mu नहीं mu2 बटे mu 1 e याद रखो ठीक है ना बड़ाबर mu भी होता है लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा formula ये है इसका ज़्यादा उपयोग है sin i बटे sin r बड़ाबर mu2 बटे mu बटे इसका ज़्यादा उपयोग है देखो यहाँ पर क्या है i के जगा लिख देते हैं क्या चीज ic क्रांतिक कोंदे देते है तो जब i हो जाता है ic तो r कितना हो जाता है 90 degree तो r के जगा क्या लिख देते है 90 degree बड़ाबर mu2 बटे mu 1 माल लेते हैं कि यह जो viral माध्या में यह वायू है माल लेते हैं क्या बोलो यह जो viral माध्या में यह क्या है वायू है air है जिसका mu क्या होता है 1 होता है ठीक है तो mu2 के जगा क्या आएगा 1 उपर में mu1 के जगा क्या लिख देते है mu ठीक है, mu1 के जगा क्या लिख दिये, mu ये कुछ भी हो सकता है, जल हो, कांच हो, हीरा हो, कुछ भी हो ठीक है, और ये वाला माधियम क्या है, yu है दूसरा माधियम yu है, क्योंकि yu सबसे ज़्यादा viral माधियम होता है क्या समझे, इससे ज़्यादा कोई rarer नहीं है, इससे ज़्यादा कोई भी viral नहीं है अब sin 90 का मान, sin 90 का मान जी, एक होता है तो sin ic बराबर क्या आओ गया, एक बटे mu, यही एकरांतिक कौन का मान अब sin को इदर बेज़ दो, तो ic बराबर क्या हो गया, मैत में पढ़ाता ना, sin को इदर बजना, sin inverse, एक बटे mu होता है, यही फोर्मुला है क्रांतिक कौन का 安全 क्रांतिक कौन बराबर क्या होता है, sin inverse, एक बटे mu तो 12th के लिए देखो यही सब, यही सब चीज ज़्यादा important है, अभी तक जो पढ़ रहे थे सब दस्मी है वाला चीज सब पढ़ रहे थे लेकिन यह सब जो नया चीज है जो कि दस्मी में नहीं था, तो यह सब 12th के लिए important है तो IC बराबर साइन इंवर्स एक बटे मियो, क्रान्ति कोन बराबर क्या होता है, साइन इंवर्स एक बटे मियो IC बराबर क्या होता है, बोलो साइन इंवर्स एक बटे मियो साइन इंवर्स एक बटे मियो पिछले बार तुम लोग को एक चीज और बताए थे, वास्तविक उचाई और और क्या था, आभासी मुचाई, हैना, रियल डेफ्थ और एपारें डेफ्थ, उसका फॉर्मुला भी बताई थे, जब भी पानी में हम लोग क्या डालते हैं, कोई पत्थर डालते हैं, सिक्का डालते हैं, तो वो क्या उपर नजर आता है, हैना, वो कैसा नजर आता है, थोड़ा सा उपर, हैना, किसी भी बरतन में पानी भरा हो, और उसमें हम लोग सिक्का डाल दें, पांच उर्पया का सिक्का डाल दें, तो सिक्का थोड़ा सा हम लोगो को ऊपर नजर आता है ठीक है ना तो जो ऊपर नजर आ रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं आभासी गहर आई क्या बोलते हैं आभासी गहर आई और वास्तव में कहां पर रखाए माल लेते हैं सिक्का यहां पर रखा लें नीचे यहां ठीक और उपर से देखने पर सिक्का ह लोग को यहां नजर आता है ठीक है तो यह क्या होगा सिक्का का वास्तविक गहराई वास्तविक गहराई नहीं वास्तों में सिक्का यहां पर है और सिक्का यहां दिख रहा है तो यह जो वाई यह क्या हुआ आभासी गहराई और वास्तों में सिक्का यहां पे तो यह क्या है वास्तविक गहराई रियल डेप्थ और यह क्या है आभासी गहराई अपारेंट डेप्थ तो क्या फॉर्मूला बताए थे इसमें रियल डेफ्थ बट्टे अपारेंट डेफ्थ बराबर मुू है ना वास्तविक गहराई बट्टे में आभासी गहराई बराबर मुू है ना रियल डेफ्थ आर्डी बट्टे अपारेंट डेफ्थ एडी बराबर मुू यह फॉर्मूला भी बहुत महत्व पुर्ने भी याद रखेंगे इस चीज अम्रोग चर्चा कर चुके है पिछले बार गहराई बाला इसका चित्र भी बना के दिखाए थे हैं ना तो बोलेगा कि जो वास्तविक गहराया भासी गहराई होता है किस कारण होता है तो प्रकास के अपवर्तन के कारण होता है है ना रिफ्रेक्सन औफ लाइट के कारण होता है अगला टोपिक देखेंगे पूर्ण आंत्रिक परावर्तन अगला टोपिक लिखेंगे पूर्ण आंतरिक परावरतन क्या होता है पूर्ण आंतरिक परावरतन क्या होता है इसको समझेंगे कि रानी दीदी जिन्दाबाद आओ इतना लेट से का याई उसका किलास खौताम हो गया आज बैठा लो अपने साथे बुला लो अपने साथे बैठो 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 हमको चिंती है ना बाबू पूर्ण आंतरिक परावरतन टोटल इंटर्नल रिफलेक्शन क्या होता है इसको अब देखो प्रकास की कीरन फिर से सघन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए पूर्ण आंतरिक परावरतन के लिए प्रकास की कीरन सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी समझ गया सघन माध्यम से विरल माध्यम में पहलबान समझ रहा है ना तुम्हेरा नाम पहलबान आसे रखा गया ठीक है समझो पहलबान सघन माध्यम से विरल माध्यम समझ गया पूर्ण आंतरिक परावरतन के लिए जरूरी है प्रकास की कीरन प्रकास की कीरन सघन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए तो इसके लिए भी जरूरी है, पूर्ना आंत्रिक परावर्तन के लिए भी, परकास की किरन सघन माधियम से कहा जाएगी? विरल माधियम में जाएगी, इसके लिए भी सर्ट है अब होता क्या देखो, हम लोग क्या करते हैं? क्रांतिक कोन तक समझ गए थे? क्रांतिक कोन तक समझे ना तो जब क्रांतिक कोन होता है तो अपवर्तित किरन कहां चला जाता है सतह ठीक है जब क्रांतिक कोन बनता है I C. तो फरकास की किरन कहां चला गया? सतव पर चला गया, आर बराबर कितना हो गया? 90 डिगरी हो गया. लेकिन यदि कौन करांतिक कौन से भी बढ़ा हो जाए तब क्या हो गया? धीरे दीरे हम लोग कोन बढ़ाई थे, बढ़ाते बढ़ाते कहां तक पहुँच गए? क्रांतिक कोन तक पहुच गए? ता R कितना हो गया था? 90 डिगरी हो गया था, अब क्या करते हैं? कौन को क्रांतिक कोन से भी बढ़ा देते हैं, क्या करते हैं? quiere kakarta पहलवान, बहुत इसी में चला जाएका, पहले वाले माध्यम में चला गया, कहां चला गया, पहले वाले माध्यम से, तो जिस माध्यम है या उसी माध्यम में चला गया, तो जब परकास की किरण जिस माध्यम से आती ये वापस उसी में लोट जाए, इस घटना को क्या कहते है, परावर्तन कहते है तो जब प्रकाश की किरण जिसमाद्धियम से उसी में लोट जाए इसको परावर्तन न कहते हैं पीछे पढ़ाय थे ना परावर्तन लेकिन परावर्तन जो होता था अभी तक दरपन के द्वारा किया जाता था लेकिन यहां बिना दरपनें के परावर्तन हो गया नहीं हो तो इसी लिए इसको बोले परावर्तन है ना और यह जो परावर्तन होता है पूर्ण रूप से होता है क्या समझे और अंदर ही अंदर में हो जाता है तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या समझे तो इसको हम लोग क्या बोलते है इस घटना को पूर्ण आंतरिक परावर्त जो बिना दरपन के हो उसको क्या बोलते है पूर्ण आंतरिक परावर्तन समझ गया तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए दो सर्थ जरूरी है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए कितना सर्थ जरूरी है दोगो सर्थ है दोगो कंडिशन है क्या सब सर्थ है पूर्ण प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए ठेक और दूसरा सर्थ है कि जो आपतन कौन होना चाहिए वा क्रांतिक कौन से बढ़ा होना चाहिए प्रकास की किरन यह इंसिडेंट रहे है और यह अपवर्तित की रहने है रिप्रेक्टिल पर लिखेंगे प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए लिखा पहला सर्थ क्या लिखें प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए अंग्री जी में लिखें पासेज फ्रॉम डेंसर मीडियम टू रेर मीडियम प्रकास की किरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जानी चाहिए लाइट रे पासेज फ्रॉम डेंसर मीडियम टू रेर मीडियम पहला सर्थ हो गया अब दूसरा सर्थ लिखो दूसरा सेर्ट लिखेंगे आपतन कोन कोस्ट में लिखेंगे आई क्रांतिक कोन से बड़ा होना चाहिए क्रांतिक कोन कोस्ट में लिखो आई सी आपतन कोन कोस्ट में लिखें आई फिर लिखें क्रांतिक कोन कोस्ट में लिखें आई सी से बड़ा होना चाहिए आपतन कोन आई क्रांतिक कोन आई सी से बड़ा होना चाहिए नीचे लिख देंगे आई बड़ा होना चाहिए किस से आई सी से यह दुसरा सर्त है I जो होना चाहिए बड़ा होना चाहिए किस से? IC से अंग्रेजी में क्या लिखेंगे? Angle of incidence is greater than critical angle Angle of incidence cost में लिखे I is greater than critical angle cost में लिखे IC तो अंग्रेजी में पहला condition क्या हो गया? Light ray passes from denser medium to rarer medium दुसरा सर्त हो गया Angle of incidence is greater than critical angle I is greater than IC समझ गया? ये दोगो सर्त हो गया ये दोगो फुलफिल होगा ये दो सर्त पूरा होगा तब ये पुर्ण आंत्रिक परावर्तन होगा समझ गया? अब इसका परिभासा लिखो पुर्ण आंत्रिक परावर्तन का इसका परिभासा लिखेंगे जब प्रकास की कीरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है जब प्रकास की कीरन सगन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है और आपतन कोण क्रांतिक कोण से बड़ा होता है तो प्रकास की कीरन वापस पहले वाले माध्यम में ही परावर्तित हो जाती है प्रकास की कीरन वापस पहले वाले माध्यम में ही परावर्तित हो जाती है तो प्रकास की कीरन वापस पहले वाले माध्यम में ही परावर्तित हो जाती है इस घटना को पूर्ण आंत्रिक परावर्तन कहते है अंग्रेजी में लिखेंगे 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 and angle of incidence is greater than critical angle, and angle of incidence is greater than critical angle, then light ray is reflected back in the same medium, then light ray is reflected back in the same medium, this phenomenon is known as total internal reflection, this phenomenon is known as total internal reflection, समझ गया कोई दिक्कत नहीं ना, पूर्ण आंत्रिक परावरतन समझ गया, कोई दिक्कत नहीं ना, समझ गया बाबू, है, यह सब भी दुनिये है बाबू, यह सब भी दुनिया है, क्या समझे, इस अब का दुनिया में बहुत उप्योग है, क्या समझे, दुनिया में बहुत उप्योग है इसका, इसका उप्योग बताएंगे, इसका बहुत सारे जगा उप्योग है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन का बहुत उपियोग है क्या समझे इसका कहां कहां उपियोग है इंटरनेट का जो सिगनल होता है उसको एक अस्थान से दुसरे अस्थान भेजने में इसका उपियोग होता है क्या समझे पेट के अंदर का जो आंतरिक और्गेन होता है, आंतरिक अंग होता है, लिभर किडिनी, इस सब को देखने में डॉक्टर के दोरा इसका उप्योग किया जाता है, क्या समझे, इसका और भी बहुत सारा उप्योग है, सिगनल को एक जगा से दूसरे जगा बेजने में, है ना, अपना आंतरिक अंगों को देखने में डॉक्टरों की देवारे इसका उपियोग होता है समझ गया कि नहीं? तो इसका उपियोग सब हम लोग अगले बार देखेंगे हीरा का चमक ना, हीरा जो इतना चमकता है उसके लिए भी पुर्ण आंतरिक परावर्तन ही कारण है समझ गया ना? तो इन सब उपियोगों को हम लोग अगले बार देखेंगे समझ गया?